नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel P S classes for C S E में। दोस्तों हम यहाँ पर Genetic algorithm डिस्कस कर रहे हैं। प्रीवियस लेक्चर में दोस्तों हमने ये डिस्कस कर लिया था कि कैसे इंडिविजुअल्स को हम सिलेक्ट करते हैं, किस किन एल्गोरिथम की हेल्प से हम इंडिविजुअल्स को सिलेक्ट करते हैं। पेरेंट अगर हमें डिसाइड सिलेक्ट करने हैं कि मुझे दो पेरेंट ऑप्ट करने हैं तो मैं कौन सी सिलेक्शन टेक्निक यूज करके उन्हें ऑप्ट करूंगा। तो दोस्तों उसके लिए उसके बेसिस पर हमने tournament technique, tournament, roulette wheel और Rank Based algorithm discuss कर ली थी। अब दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे Crossover ऑपरेशंस। मींस हमने पेरेंट्स तो ऑप्ट कर लिए हैं, अब उन पेरेंट्स की हेल्प से हम कैसे न्यू ऑफस्प्रिंग जनरेट कर सकते हैं दोस्तों, उसके लिए हमारे पास Crossover होता है फोर्थ पॉइंट। तो आज हम डिस्कस करेंगे Crossover. तो दोस्तों Crossover के टोटल फाइव वे होते हैं परफॉर्म करने के लिए, तो तीन आज हम देखेंगे, दो हम अगले लेक्चर अगले पार्ट में देखेंगे। तो Crossover का फर्स्ट पार्ट दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों Crossover को परफॉर्म करने के लिए हमारे पास तीन टेक्निक है यहाँ पर, एक Single point, एक Two point और एक Multi point. तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने पी वन और पी टू नाम के दो पेरेंट्स ऑप्ट कर लिए हैं। ये हमने कैसे ऑप्ट किए होंगे दोस्तों, ऑब्वियस बात है सिलेक्शन टेक्निक लगाई होगी। तो सिलेक्शन टेक्निक में दोस्तों हमने कोई सी भी एक टेक्निक लगाई होगी, हो सकता है टूर्नामेंट लगाई हो, हो सकता है रॉलेट व्हील लगाई हो, हो सकता है रैंक बेस लगाई हो। तो उसके बेसिस पे दोस्तों हमारे पास जो है वो पेरेंट्स आ चुके हैं पी वन और पी टू। अब मुझे इसके बीच में ऑपरेशन परफॉर्म करके, Crossover ऑपरेशन परफॉर्म करके दो अलग पेरेंट्स ने, दो अलग इंडिविजुअल्स निकाल लें, जिनको हम बोल रहे हैं ओ वन और ओ टू, मतलब ऑफस्प्रिंग है, ऑफस्प्रिंग वन, ऑफस्प्रिंग टू। तो कैसे लगेंगे दोस्तों, तो उसके लिए हमारे पास तीन टेक्निक है। सबसे पहले देखते हैं Single point क्या बोलती है। दोस्तों Single point क्या बोलती है, Single point ये बोलती है कि हमारे ऑफस्प्रिंग को दो पार्ट में, हमारे जो पेरेंट्स हैं उनको दो पार्ट में डिवाइड कर दो। कहीं से भी एक किसी भी एक पॉइंट से हमारे जो इंडिविजुअल्स हैं उसको दो पार्ट में डिवाइड कर दो। आप चाहो तो सेकंड से कर सकते हो, थर्ड से। सपोज मैंने इसको यहाँ से डिवाइड कर दिया, ये दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। तो अब दोस्तों ये क्या होगा, अब ये इसके दो पार्ट हो चुके हैं, एक लेफ्ट हैंड साइड पर एक राइट हैंड साइड पर, दूसरे वाले का भी लेफ्ट और राइट। तो अब ये टेक्निक ये बोलती है कि जब हम ऑफस्प्रिंग वन बनाएंगे तो हम पी वन का पहला पार्ट लेफ्ट रखेंगे जीरो और वन, और पी टू का दूसरा वाला राइट रखेंगे zero one double zero. Same दोस्तों जब हम अगला बनाएंगे ओ टू, तो अब ओ टू में हम क्या रखेंगे, इस बार पी टू का लेफ्ट वाला रख लेंगे वन वन और इसका राइट वाला वन जीरो वन जीरो। तो दोस्तों ये जो है दो हमारे क्या निकल आए हैं, ये हमारे दो ऑफस्प्रिंग निकल आए हैं ओ वन और ओ टू। तो इस तरीके से दोस्तों हम Crossover का यूज करके दो नए इंडिविजुअल्स क्रिएट कर सकते हैं। अब अगर दोस्तों मैं चाहता हूं कि मुझे डाइवर्सिटी और ज्यादा मिले, इससे दोस्तों हमारे पास नए ऑफस्प्रिंग तो आ गए, उनमें कुछ डाइवर्सिटी है पर उतनी ज्यादा नहीं है। मैं चाहता हूं कि ज्यादा डाइवर्सिटी मिले तो मैं Two point का भी यूज कर सकता हूँ। ये ज्यादा मिक्स करता है दो हमारे पेरेंट्स को। तो इसमें मैं क्या कर सकता हूँ, इसमें दो पॉइंट कोई भी डिसाइड कर सकता हूँ। सपोज मैंने यहाँ पर डिसाइड कर लिया कि ये पॉइंट डिसाइड कर लिया और एक ये ये दो पॉइंट डिसाइड कर लिया। इसको मैं बोल रहा हूँ क्या के वन और एक को बोल रहा हूँ के टू। पर एक, एक चीज का दोस्तों याद रखना है, इसमें जब भी मैं पॉइंट बनाऊंगा के वन के टू तो उनकी वैल्यू सेम नहीं होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि इसी लाइन को के वन बोल दिया इसी को के टू बोल दिया, नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपके पेरेंट्स जो है, जब मैं दो पॉइंट से इसको डिवाइड करूंगा तो तीन पार्ट में टूटने चाहिए, वन टू थ्री। ऐसा नहीं कि दो में ही टूट रहे हैं, अगर ऐसा करोगे तो फिर वो गलत हो जाएगा। तो ये दो तीन पार्ट में टूट चुके हैं। अब इसमें क्या करेंगे दोस्तों, तो इसमें जो आपके आउटर आउटर साइड के जो आपके जीन्स हैं उनको हम छोड़ देंगे, एज it is लिखेंगे। आउटर साइड के जीन्स मतलब लेफ्ट मोस्ट और राइट मोस्ट, उनको हम छोड़ देंगे। तो यहाँ पे लेफ्ट मोस्ट मैंने छोड़ दिया, एज it is लिख दिए जीरो वन, और राइट राइट मोस्ट भी लिख दिया वन जीरो। ऐसे दूसरे के लिए लिख दिया मैंने क्या वन वन और इधर के लिख दी जीरो जीरो। ये दोस्तों मैंने एज it is लिख दिया, इनमें चेंज कुछ नहीं होगा। अब क्या होगा, अब जो इनसाइड वाले हैं, बीच वाले हैं, इन दोनों के वन और के टू के बीच वाले जो है उनको हम क्या कर देंगे, आपस में एक्सचेंज कर देंगे। तो पहले में क्या आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा जीरो वन और यहाँ पे क्या आ जाएगा वन जीरो। तो दोस्तों ये क्या हो गया हमारा, इस तरीके से ये हमारा जो है वो Crossover परफॉर्म हो गया। दो अलग हमारे पास ऑफ स्प्रिंग आ गया ओ वन और ओ टू। दोस्तों ये हमारा क्या होता है, Two point होता है। अब बात करते हैं Multi point. Multi point मतलब कि मोर देन टू। तो मोर देन टू मतलब दोस्तों हम कुछ भी बना सकते हैं। सपोज मैंने एक ये पॉइंट बना दिया के वन, एक ये बना दिया हमारा के टू, के वन हो गया, के टू हो गया, सपोज एक हमारा ये बना दिया के थ्री, तीन होगा दोस्तों, K one K two K three. दोस्तों इसमें कैसे करेंगे, तो इसमें अल्टरनेट से होता है, मतलब हम अल्टरनेटली चेंज करेंगे। तो अब देखो इसमें एक पार्ट हो गया one two three four part हो गया, तो आप अल्टरनेटली चेंज करोगे, मतलब पहले आता ही है तो इसको एज it is लिख दो तो जीरो वन वन वन, फिर अगले पे पहुंचे तो अगला ये पार्ट आया, तो अब पहले को एज it is लिखा तो अगले वाले को एक्सचेंज करना है, तो जीरो वन ऊपर आ जाएगा, ये वाला जो है वो ऊपर वाले ऑप्शन में आ जाएगा, तो जीरो वन और ऊपर वाला ये आ जाएगा नीचे वन जीरो। फिर दोस्तों यहाँ पे आए, अब ये वाला, तो इसको एज it is लिखना है, अल्टरनेट चेंज करना है, पहले को एज it is लिखा, दूसरे को चेंज किया, फिर थर्ड को एज it is लिखा, वन जीरो को जीरो को लिखा, फिर फोर्थ को फिर फिर चेंज कर दिया, जीरो ये वाला जीरो ऊपर चला जाएगा, वो वाला जीरो नीचे आ जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों हमारा क्या होगा, ये वाले जो ओ वन और ओ टू ऑप्शन चेंज हो गए। तो दोस्तों इसमें एक चीज का ध्यान रखना कि जब भी हम ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे तो Multi point में हम अल्टरनेट पे काम करते हैं, मतलब हमने क्या करा, पहले पहले वाले को एज it is लिखा, इन दोनों को एज it is लिखा, ये ये दोनों हमारे एज it is आए हैं। उसके बाद दोस्तों क्या हुआ, उसके बाद फिर ये दोनों आपस में चेंज हुए, मतलब वन जो है इधर आ गया, ये जो हमारा ये और ये दोनों हमारे क्या हुए, चेंज हुए, वन इधर आ गया और जीरो इधर का जो उधर चला गया। फिर थर्ड आया तो थर्ड एज it is आया है, तो ये वाला वन और ये वाला जीरो एज it is आ गया है। फिर दोस्तों हमारे जीरो जीरो एक्सचेंज हुए, तो ये जीरो और ये जीरो हमारे एक्सचेंज हुए। बाय कॉन्सिडेंस दोनों एक ही थे तो समझ में नहीं आया, पर ये दोनों बिट जो है हमारी रिप्लेस हुई है एक दूसरे या स्वैप हुई है। तो दोस्तों इस तरीके से क्या होता है, Multi point में जो है न्यू इंडिविजुअल जनरेट करते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको Crossover का हमारा पार्ट वन समझ में आया होगा, किस तरीके से हम Single point, Two point और Multi point का यूज करके न्यू इंडिविजुअल्स क्रिएट करते हैं या जनरेट करते हैं। दोस्तों अगले लेक्चर में हम Crossover का पार्ट टू स्टार्ट करेंगे। अगर आपको हमारा आज का लेक्चर समझ में आए तो प्लीज इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए दोस्तों, और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइए दोस्तों, क्योंकि बेल आइकन से आपको हमारे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए नमस्कार।